Hello everyone, good afternoon, welcome back to Parcham. I am Pooja. आज हम डिस्कस करेंगे Ancient History का एक टॉपिक जिसका नाम है पाषाण काल या फिर stone age. हालांकि इसके पहले मैंने जैनिज्म और बुद्धिज्म पर वीडियो बनाया है जो कि Ancient History से ही रिलेट करते हैं। अगर आपने नहीं देखे तो आप Parcham की playlist में जाके उन दोनों वीडियोस को आसानी से देख सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करेंगे आज हम stone age के बारे में। लेकिन इस पूरे टॉपिक को समझने से पहले मैं आपको एक छोटा सा कंफ्यूजन जो बहुत से बच्चों को रहता है डिफरेंस बिटवीन द बीसी और एडी, उसको मैं क्लियर कर देती हूँ कि बीसी क्या होता है और एडी क्या होता है। क्योंकि कई बार जब हम चंद्रगुप्त मौर्य की बात कर रहे होंगे, अलेक्जेंडर ग्रेट की बात कर रहे होंगे, उस समय हम बीसी की बात करते हैं। जब हम बाबर, अकबर, हुमायूं की बात करते हैं तो हम एडी की बात करते हैं। तो ये क्या है कॉन्सेप्ट, जरा इसको समझ लेते हैं। तो बेसिकली हमने इस टाइम लाइन पे जीरो को बेस लाइन कंसीडर किया है और जीरो मतलब है जिस दिन बर्थ हुआ था जीसस क्राइस्ट का, ठीक है ना। बर्थ ऑफ जीसस क्राइस्ट को क्या कंसीडर किया है, जीरो किया है। तो जीसस क्राइस्ट के बर्थ के पहले के जो सारे इवेंट्स होते हैं वो बीसी कहलाते हैं, ठीक है, before the birth of Jesus Christ. और अगर आफ्टर द बर्थ की बात करते हैं, जीसस क्राइस्ट के बर्थ के बाद की बात करते हैं, तो उसको हम एडी कहते हैं, एनो डोमिनी के नाम से इसको जाना जाता है। अब देखिए, जीरो के बाद काउंटिंग कैसे करोगे, तो वन करोगे, टू करोगे, थ्री, फोर, और आज कहाँ रह रहे हो, तो आज रह रहे हो two two zero two one AD में। दो हज़ार इक्कीस चल रहा है ना, तो two zero two one AD में आज हम रह रहे हैं। मतलब जीसस क्राइस्ट के बर्थ से हम टू ज़ीरो टू वन ईयर्स जो है वो आगे हैं। तो एडी में काउंटिंग बहुत सिंपल होती है, one two three four five so on. लेकिन बीसी, बीसी में काउंटिंग जस्ट उल्टी होती है। बीसी में काउंटिंग कैसी होती है, उल्टी होती है। मतलब यहां से शुरू करोगे वन टू थ्री फोर, अगर आप बात कर रहे हो फाइव बीसी, मतलब आप जीसस क्राइस्ट के बर्थ के पांच साल आगे हो। अगर आप बात कर रहे हो हंड्रेड बीसी, मतलब जीसस क्राइस्ट के बर्थ के आप हंड्रेड ईयर्स आगे हो। मतलब आज से आप कितने साल पीछे चले गए हो, तो आज से आप यहाँ पे काउंट कर लो तो टू वन टू, सॉरी, अगर टू ज़ीरो टू वन में आप हंड्रेड को ऐड कर दोगे तो टू वन टू वन ईयर्स की आप बात कर रहे होगे। क्लियर? तो आज से इतने साल पहले की बात कर रहे हैं। तो बीसी उल्टा चलता है, जितना ज़्यादा बीसी मतलब फाइव हंड्रेड बीसी मतलब बहुत साल पहले, पाँच सौ साल पहले की बात कर रहे हैं जीसस क्राइस्ट के। टेन थाउजेंड बीसी मतलब दस साल पहले जीसस क्राइस्ट के बर्थ की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो stone age हम बात करेंगे, stone age बेसिकली two point five million से लेके दस हजार बीसी तक का जो समय है, बिल्कुल पुराना जो समय है, हम वहां की ही बातें कर रहे होंगे। मतलब उतनी पुरानी बात आज हमें करनी है stone age में, ठीक है। तो सबसे पहले हम हिस्ट्री का क्लासिफिकेशन को भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। यहाँ पे हमने हिस्ट्री को तीन कैटेगराइज, कैटेगरी में डिवाइड किया है। पहली है प्री हिस्ट्री, जिसको प्राग ऐतिहासिक काल के नाम से जानते हैं, प्रोटो हिस्ट्री जिसको आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं, और हिस्ट्री जो कि आज का समय है। तो प्राग ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, हिस्ट्री को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है। अब प्री हिस्ट्री क्या कहलाती है? अब मतलब इंसान जस्ट डेवलप हो रहा है, ह्यूमन डेवलप हो रहा है, अभी वो प्रॉपरली होमोसेपियंस भी नहीं बना है जैसे कि आज हम हैं। उस समय वो लिखना नहीं जानता था, तो कुछ भी हमको स्क्रिप्ट्स नहीं मिलती है, कुछ भी रिटर्न में नहीं लिखता, तो जिसके कोई भी हमको रिटर्न एविडेंस नहीं मिलते हैं, ऐसे समय को हम प्री हिस्ट्री कहते हैं। और प्री हिस्ट्री में बेसिकली हम stone age के बारे में बात कर रहे होते हैं, ठीक है। फिर आती है प्रोटो हिस्ट्री, मतलब ऐसा समय जब इंसान लिखना तो सीख लिया है, वो कुछ ना कुछ तो लिख रहा है, कुछ सिंबल्स बना रहा है, कुछ ड्राइंग कर रहा है, कुछ लिख रहा है, कुछ स्क्रिप्ट्स हैं, लेकिन उनको आज तक पढ़ा नहीं जा सका है। ऐसे समय को प्रोटो हिस्ट्री कहते हैं, जिसको हम आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं। जैसे कि हम Indus valley civilisation, Harappa, bronze age की बात करते हैं, तो उन लोगों ने कुछ लिखा है, हमारे पास है, लेकिन अभी तक हम उसको समझ नहीं सके हैं। और हिस्ट्री जहाँ पे रिकॉर्ड्स भी अवेलेबल है, जिनको पढ़ा भी जा सका है, जिनको समझा भी जा चुका है, वो हिस्ट्री का समय कहलाता है। तो मैंने क्या बताया, प्राग ऐतिहासिक काल जहाँ के कोई भी रिटर्न एविडेंस नहीं है, जैसे कि stone age के बारे में बात हो रही है। आदि ऐतिहासिक काल रिटर्न एविडेंस है, लेकिन उनको समझा नहीं जा चुका है, पढ़ा नहीं जा चुका है। सिंधु घाटी सभ्यता ऐतिहासिक काल पढ़ा भी जा चुका है और रिटर्न एविडेंस भी है। तो ये आपकी Modern History और medieval history, ये सारा समय इसमें आ जाता है। क्लियर है? चलो आगे हम बात करते हैं। अब अब यहाँ पर जो हमारी प्री हिस्ट्री है, प्री हिस्ट्री को भी कुछ लोग तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर लेते हैं। कौन-कौन सी कैटेगरी होती है? एक तो stone age होती है, पाषाण काल होता है, जहाँ पे, अ, बहुत सारे टूल्स बनाए जाते हैं और इंसान पूरी तरीके से डिपेंड किस पे है, स्टोन पे है। हंटिंग किससे कर रहा है, वो स्टोन से कर रहा है, तो वो पूरा पीरियड आपका stone age कहलाता है। Stone age के बाद आपकी चार्लोलिथिक एज आती है, जिसको कॉपर एज के नाम से जाना जाता है। मतलब यहाँ पर वो कॉपर, क्योंकि पहला जो मेटल है, पहले जो धातु है वो कॉपर ही होती है जिसका उपयोग किया जाता है, तो कॉपर का यूज करना सीख रहा है। जो वो, अ, हैक्सॉ वगैरह बना रहा है, जो वो हैमर बना रहा है, कुल्हाड़ी बना रहा है, ज़्यादातर जो टूल बनाना शुरू कर रहा है, एक्स बनाना शुरू कर रहा है, उसमें वो कॉपर का यूज कर रहा है। मतलब कॉपर का जब यूज होने लगा है तो उसको हम चार्लोलिथिक एज या कॉपर एज बोलते हैं। आगे बात करते हैं आयरन एज, जब वो आयरन का यूज करना शुरू कर चुका है, मतलब वैदिक पीरियड में हम आ चुके हैं और वहां पर हम आयरन का यूज कर रहे हैं। इस तरीके से प्री हिस्ट्री को भी तीन पार्ट में डिवाइड करा है, stone age, कॉपर एज और आयरन एज। तो आइए हम शुरू करते हैं stone age के बारे में। तो the people of this age use to fulfil all their needs only with the help of stone tools, है ना। सारी रिक्वायरमेंट को कैसे फुलफिल कर रहा है, तो पत्थर की सहायता से, पाषाण की सहायता से कर रहा है, इसलिए हमने इसको stone age बोला है। आज से 5 लाख बीसी से लेके 2500 बीसी तक का जो समय है वो आपको क्या मिलेगा, stone age या prehistoric एज के नाम से।
तो प्री हिस्ट्री को भी तीन कैटेगरी में हमें देखने को मिलेगा। तो हमें बात करनी प्री हिस्ट्री के बारे में। प्री हिस्ट्री भी आपको तीन कैटेगरी में देखने को मिलती है। कौन कौन सी? पैलियोलिथिक पीरियड, मीसोलिथिक पीरियड और न्यूलिथिक पीरियड। तो यहाँ पे समझते हैं लिथिक का मतलब होता है क्या? स्टोन। लिथिक का मतलब होता है स्टोन और पैलियो का मतलब होता है ओल्ड। तो ओल्ड stone age को पैलियोलिथिक पीरियड बोलते हैं। आज से दो मिलियन बीसी से लेकर टेन थाउजेंड बीसी तक का जो समय है वो आपका पैलियोलिथिक एज होता है। और ये पूरा जो समय चल रहा है ये आपका आइस एज भी कहलाता है। इस समय आपको पता है ना, पहले पूरा बर्फ जमा हुआ था, आइस एज, प्लेटोसिन जो एज है वो एरा यहाँ पर चल रहा है, आइस एज चल रहा है। इसके बाद आता है मीसोलिथिक एज, जिसका समय बहुत ही कम है, ठीक है ना, लगभग टेन थाउजेंड बीसी से एट थाउजेंड बीसी तक का समय जो है वो मेसोलिथिक पीरियड कहलाता है। मेसो का मतलब होता है मिडिल और लिथिक का मतलब है पीरियड, तो मिडिल पीरियड है ये, ठीक है। नियोलिथिक, न्यू का मतलब नया और लिथिक मतलब स्टोन, तो न्यू stone age जो है न्यूलिथिक पीरियड कहलाता है। और ये लगभग नाइन थाउजेंड बीसी, क्योंकि होता क्या है कहीं कहीं मेसोलिथिक चल रहा होता है और कहीं कहीं पे आपको एविडेंस जो है वो न्यूलिथिक के भी मिल रहा है, तो इसलिए कुछ बुक में एट थाउजेंड से फोर थाउजेंड लिखा है, कुछ बुक में नाइन थाउजेंड से फोर थाउजेंड लिखा है, क्योंकि मेसोलिथिक और न्यूलिथिक का जो लास्ट एरा है, लास्ट समय है, वो दोनों एक दूसरे के पैरेलल हो जाते हैं। कहीं कहीं पे हमें मेसोलिथिक की साइट्स मिलती हैं, उसी समय पे हमें कहीं कहीं पे न्यूलिथिक साइट्स भी मिलती हैं। चालकोलिथिक पीरियड जहां पे कॉपर एज की बात कर रहे हैं, फोर थाउजेंड से फिफ्टीन हंड्रेड बीसी के बीच का समय है। और फिर आयरन एज जहां पे वैदिक पीरियड की शुरुआत हो जाएगी फिफ्टीन हंड्रेड बीसी से सिक्स हंड्रेड बीसी। ठीक, चलो आगे बात कर लेते हैं। आज से लेकर लगभग 4.4 मिलियन ईयर्स ओल्ड की बात कर रहे हैं। हमको पहले ह्यूमन के फॉसिल्स मिलते हैं कहाँ पर? अफ्रीका में। इसलिए बोला जाता है कि पहला मानव कहाँ पर मिला? अफ्रीका में मिला है, ठीक है। उस समय इंसान की हाइट छोटी हुई होती थी, उनका ब्रेन भी डेवलप नहीं हुआ होता था, स्मॉल ब्रेन और स्मॉल हाइट के साथ ये लोग मिलते हैं। इसके बाद धीरे धीरे वो सीधा खड़ा होना सीखता है, इसको होमो इरेक्टस इरेक्टस के नाम से जानते हैं। और फिर आज का जो ह्यूमन है उसको होमो सेपियंस के नाम से जानते हैं। तो होमो सेपियंस भी आपको पैलियोलिथिक एज में लास्ट के जो फेज है, क्योंकि जो आपका पैलियोलिथिक एज है, जो पूरा पाषाण काल है आपका, उसको भी तीन कैटेगरी हमने डिवाइड की, क्योंकि बहुत ही लंबा पीरियड है। जो पैलियोलिथिक एज है आपकी, ये बहुत ही लंबा पीरियड है, तो उसको भी तीन कैटेगरी में हमने डिवाइड किया है, लोअर, मिडिल और अपर। तो अपर पैलियोलिथिक एज में आपको होमो सेपियंस मिलना शुरू हो जाएंगे, मतलब ह्यूमन एक तरीके से डेवलप हो चुका है, उसका ब्रेन भी डेवलप होने चुका है, उस तरीके से वो काम करना शुरू करेगा। ओके, साथ ही साथ अगर हम भारत में बात करते हैं कि पहले होमिनाइड फ्यूजल्स फॉसिल्स हमको कहाँ पर मिले हैं, पहले मानव के अवशेष या मानव की खोपड़ी कहाँ पर मिलती है, तो ये हमको नर्मदा वैली में मिलती है। नर्मदा वैली, नर्मदा वैली में एक जगह है जिसका नाम है हथनौरा। हथनौरा में ये जगह हमको मिलती है। बेसिकली जो मध्य प्रदेश है यहाँ पे हथनौरा, आदमगढ़ और ऐसी करके कई जो है वो पैलियोलिथिक समय की साइट्स हैं जहां से हमको फॉसिल्स देखने को मिलते हैं। तो भारत में पहला ह्यूमनाइट, अ, जो फॉसिल है या मानव के अवशेष है वो कहाँ से मिलते हैं? नर्मदा वैली के हथनौर से देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, जनरली जो सिविलाइजेशंस हुआ करते थे, जनरली ये लोग, लो, लोग जहाँ पे रहा करते थे ये नदियों के आसपास ही रहना पसंद करते थे। रीजन क्योंकि वहाँ पे नदियों के आसपास जो होता है, अ, वेजिटेशन ज़्यादा होते हैं, फ्लोरा और फाउना ज़्यादा होती है, नदियाँ होते हैं तो जानवर भी वहाँ पे पानी पीने आते हैं, तो आसान होता है उन्हें हंट करना, उनका शिकार करना। तो इसलिए नदियों के पास आपको जनरली ये साइट देखने को मिलती हैं। आप देखेंगे कुर्नूल एक जगह है जो कि साउथ में है, वहाँ पर आपको पैलेोलिथिक साइट्स मिलेगी। अतिरपक्कम जगह है तमिलनाडु में, ये कावेरी नदी के किनारे आपको साइट्स मिलेगी। हुस्की, अ, साइट्स मिलेंगी आपको नासिक में, गोदावरी के किनारे, नर्मदा के किनारे आपको साइट मिलेंगी। आप उत्तर प्रदेश में जाओगे तो वेलन नदी बहती है, तो बेलन वैली में जो है मिर्जापुर में आपको यहाँ पर, अ, पैलेोलिथिक की साइट्स मिलेंगी। सोनम वैली में जाते हो, सोम या फिर सोन वैली में जाते हो जो कि पाकिस्तान का रीजन आता है, वहाँ पर ये साइट्स मिलेंगी। बलूचिस्तान, मेहरगढ़, या यहाँ सभी जगह आपको जो है वो आपको पैलेोलिथिक एज की साइट्स देखने को मिलती हैं। टेंशन मत लीजिएगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ठीक है। तो, अ, पैलेोलिथिक एज या पूरा पाषाण काल के बारे में बात कर रहे हैं। इस समय आइस एज चल रही है, बहुत ही ठंडा है सब कुछ, है ना, बहुत ही, अ, ठंडा है। और मानव इस समय जो है वो स्टोन का यूज करता है। किसका यूज करता है? पत्थर का यूज करता है। अगर मेरे पास एक बड़ा सा स्टोन है, स्टोन को ठोक पीट कर मैं तोड़ दूं तो एक जो छो-, बड़ा हिस्सा है उसको हम कोर बोलते हैं और छोटा जो हिस्सा है उसको हम फ्लेक बोलते हैं, ठीक है। तो कोर और फ्लेक। तो बेसिकली यहाँ पे पैलेोलिथिक एज को जो हमने तीन कैटेगरीज बनाई हैं, कौन-कौन सी? लोअर पैलेोलिथिक एज, मिडिल और अपर। तो इनको हमने यहाँ के यूज होने वाले टूल्स के अकॉर्डिंग ही डिवाइड किया, क्योंकि पैलेोलिथिक एज बहुत बड़ा है, कई हजार साल लंबा ये पीरियड है। तो यहाँ पे जो लोअर पैलेोलिथिक एज है इसमें कोर का यूज कर रहे हैं। कोर समझ रहे हो ना, अब आप, आप स्टोन को आपने काटा है तो बड़ा जो हिस्सा है वो कोर है, बड़े-बड़े औजारों का यूज कर रहे हैं तो वो आपने उसको लोअर पैलेोलिथिक एज कहा है। फिर आपने जब फ्लेक्स से जो है वो औजार बनाने लगे, जब छोटे औजार बनाने लगे, तब आपने उसको मिडिल पैलेोलिथिक एज कहा है। और जब आप स्टोन के अलावा बोन से भी, स्टोन के अलावा जब आप बोन से भी जो है वो औजार बनाने लगे, टूल्स बनाने लगे, तो उसको अपर पैलेोलिथिक एज कहा है। तो हमने यहाँ पे मिलने वाले जो टूल्स है उसके अकॉर्डिंग पैलेोलिथिक एज को भी तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है, क्योंकि ये लगभग बीस साल, बीस लाख साल से लेके बारह हजार साल तक का समय है, इसलिए हमको इसको तीन कैटेगरी में डिवाइड करना पड़ा, अर्ली, मिडिल और लेटर पैलेोलिथिक एज। तो ये लब-, सबसे लंबे समय है। अब यहाँ पर इंसान को ना खेती करना आता है ना कुछ और काम करना आता है, अब क्या ही करेगा सरवाइव करने के लिए, तो हंट करेगा, जानवरों को मारेगा। तो इनका मेन पेशा क्या होता है? हंटिंग होती है। तो हंटिंग करता है। अब हंट किससे करेगा? जानवरों को मारना है तो टूल्स चाहिए, तो टूल्स बनाना शुरू किया। टूल्स किसके बनाए इन्होंने? स्टोन के बनाए। तो स्टोन के टूल्स बनाता है और हंट करता है। साथ ही साथ, साथ ही साथ एक केव्स में रहता है, जो शेल्टर्स होती हैं वो केव्स होती हैं, है ना।
तो गुफाओं में ये रहने का काम यहाँ पर करता है। अब गुफाओं में जब ये रह रह, रह रहा है, हंट कर रहा है, स्टोन, स्टोन से मार रहा है, साथ ही साथ जब इसने हंट किया, जब इसने हंट किया, किसी जानवर को मारा, तो उसको क्या कर लेता है, स्टोर भी कर लेता है, मतलब थोड़े समय बाद खाने के लिए, ठीक है। अब इस तो जब ये टूल्स बना रहा है, टूल्स कैसे बना रहा है, स्टोन से बना रहा है। स्टोन से टूल बनाने के लिए स्टोन को काटेगा, मारेगा उसको। जब दो स्टोन आपस में टकराते हैं तो फायर जनरेट होती है, तो इसने आग जलाना सीख लिया है। तो पैलेोलिथिक एज में इसने हंट किया है, केव्स में रह रहा है, कुछ भी लिखा नहीं है, कुछ भी कल्टीवेट नहीं किया है, फार्मिंग नहीं की है, लेकिन हंट करता है तो सामान को स्टोर कर लेता है। उसके बाद इसने फायर मतलब आग जलाना सीख लिया है। ये देख सकते हैं आप कुछ तर, कुछ इस तरीके से बड़े बड़े टूल जो है वो पैलेोलिथिक एरा में यूज़ किए जाते थे, जिसमें हैंड एक्स है, चॉपर है, ठीक है। इस तरीके से ये टूल्स यूज़ कर रहा है। क्योंकि जब हम भारत में, दक्षिण भारत में कुर्नूल की केव्स में पहुंचते तो हमें वहां पे राख मिलती है, हमको एशेज मिलती है। इसका मतलब इसने आग लगाई होगी तभी तो यहाँ पर राख है, मतलब इसने आग लगाना तो यहाँ पर सीख लिया था, है ना। जब आग लगाएगा तो एकदम मतलब रोस्ट करके खा भी सकता है बढ़िया से, ठीक है ना। चलो अगली बात कर लेते हैं। हमको यहाँ पे जो औजार या टूल्स मिलते हैं वो स्टोन के भी मिलते हैं और हमको क्वार्ट्जाइट के भी मिलते हैं। टूल्स कैसे मिलते हैं? क्वार्ट्जाइट के भी मिलते हैं टूल्स और स्टोन के भी मिलते हैं, ठीक है ना। और चूना पत्थर मतलब लाइम स्टोन से भी इन्होंने औजार यहाँ पे बना है। बेसिकली ये सारे औजार या टूल्स के जो एविडेंस हैं हमको रिवर वैलीज में मिलते हैं। कहाँ पे? तो पुणे नासिक में मिलते हैं, कर्नाटक के हुक्सी में मिलते हैं, आंध्र प्रदेश के कुर्नूल में मिलते हैं, ताप्ती, गोदावरी, कृष्णा, भीमा, बरदा और नर्मदा वैली में इन टूल्स को देखा गया है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर मतलब इस पूरे रीजन में जो है हमको गेंडा और जंगली बैल भी मिलते हैं। क्या मिलते हैं हमको? गेंडा और जंगली बैल भी मिलते हैं। मतलब धीरे धीरे मौसम ठंडा होने लगा, ठंडा सॉरी गर्म होने लगा था, बारिश होने लगी थी। बोला जाता है कि उस समय ट्रॉपिकल रीजन में जो बारिश होती थी वो आज से कहीं ज़्यादा गुना बारिश होती थी। और जो गेंडा और जंगली बैल होते हैं ये जनरली ज़्यादा बारिश वाली मैं रहना पसंद करते हैं, ठंडे एरियाज में रहना पसंद नहीं करते हैं। तो यहाँ से ऐसा देखने को मिलता है कि धीरे धीरे मौसम जो है वो गर्म होने लगा था और ट्रॉपिकल रीजन में बारिश बहुत ज़्यादा होने लगी थी, फ्लोरा और फाउना ज़्यादा देखने को मिलते हैं और यहाँ पे गेंडा और जंगली बैल भी देखने को मिलते हैं, उनकी बोन्स भी देखने को मिली, साथ ही साथ ऑस्ट्रिच के सेल भी देखने को मिले हैं, एग सेल। मतलब कभी किसी जमाने में भारत में ऑस्ट्रिच भी हुआ करते होंगे, लेकिन आज नहीं है, एक्सटेंट हो चुके हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमको देखने को मिलती हैं। अब टाइम पास कैसे करेगा? तो केव्स में रहता था तो केव्स में क्या करेगा वो, कुछ स्टोन को लेगा और कुछ ऐसा आर्ट बनाना शुरू कर देगा, कुछ पेंटिंग करना शुरू कर देगा। तो कुछ गुफाओं में हमको पेंटिंग भी मिलती है, चित्रकारी भी मिलती है, जैसे भीमबेटका की जो गुफाएं हैं जो कि मध्य प्रदेश में है, और ये आपकी पैलोलिथिक एज से मीसोलिथिक एज और न्यूलिथिक एज तीनों से रिलेटेड है। मतलब जो भीमबेटका की केव्स है ना, उसमें ह्यूमन पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल तीनों में रहता था। रीजन इज दैट क्योंकि ये सेफ शेल्टर्स थी, क्लाइमेट भी वार्म हो चुका था, नदी के आसपास था, फॉरेस्ट एरिया भी ज़्यादा था, फ्लोरा और फाउना ज़्यादा थे, इसलिए यहाँ पे लंबे समय तक जो है ह्यूमन रहे। लगभग हंड्रेड से ज़्यादा केव्स जो है वो भीमबेटका में मिलती है और भीमबेटका मध्य प्रदेश के रायसेन में आता है। ठीक है, चलो अगली बात कर लेते हैं हम। यहाँ पर कुछ हमें पेंटिंग्स मिलती हैं जिससे हमें कुछ बातें पता चलती, जैसे कि जब ये बड़े जानवर की हंटिंग करते थे तो एक ग्रुप में हंटिंग करते थे, मतलब अपनी पूरी फैमिली के साथ बीस पच्चीस लोग यहाँ पर जो है वो ग्रुप में रहना सीख चुके थे, ग्रुप में ये लोग रहा करते थे। साथ ही साथ यहाँ पे देखो, यहाँ पे मिल रहा है कि ये हंट करके लाया हुआ है, इसने आग जलाई है, ये, अ, स्टोन का यूज़ कर रहा है और ये केव है। तो ये सारी जो पेंटिंग्स हैं या एविडेंस हैं उनसे हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है कि आग जलाना सीख लिया है, हंट कर रहा है, स्टोन के टूल्स बना रहा है, बड़ी हंटिंग करने के लिए सभी लोग साथ में मिलके हंटिंग कर रहे हैं। तो ये केव्स, हंसी केव कर्नाटका में, कावेरी, कावेरी रिवर का रीजन, और यहाँ पे मिर्ज़ापुर उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे, प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में, बेलन वैली रीजन जो है, ये सभी रीजन जो है वो पैलेोलिथिक पीरियड से रिलेट है। चलिए तो यहाँ पे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं यहाँ केज की कि ये लोग स्टोन टूल यूज़ कर रहे हैं, साथ ही साथ वुड टूल भी यूज़ कर रहे हैं, आग जलाना सीख चुके हैं, इंटरटेनमेंट के लिए, कम्युनिकेशन के लिए केव पेंटिंग कर रहे हैं और साथ ही साथ लोगों को दफनाना शुरू कर दिया है लोगों ने। नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन में ये लोग लोगों को जब कोई डेथ हो जाता तो उसको पहले छोड़ देते थे, डला हुआ है इंसान, फिर इन्होंने इनको दफनाना शुरू कर दिया। चलो अगली बात कर लेते हैं मेसोलिथिक एज की, मतलब मिडिल stone age के बारे में बात करते हैं। इसको माइक्रोलिथिक एज भी कहते हैं। इसको माइक्रोलिथ इसलिए बोलते हैं क्योंकि अब जो औजार थे वो फ्लेक के बनते थे, छोटे-छोटे औजार बनते थे और इसलिए यहाँ पे माइक्रो टूल्स के कारण इसको माइक्रोलिथिक एज भी कहा जाता है। किसो, किसे? मेसोलिथिक एज को। यहाँ पर हंटिंग तो है ही, मेन पेशा क्या है? हंटिंग है, जानवर को मारना है तभी तो आपको खाना मिलेगा, है ना। तो हंटिंग तो मेन पेशा है। साथ ही साथ यहाँ पे इन्होंने डोमेस्टिकेशन शुरू कर दिया था, किसका? एनिमल का। आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे ये एक एनिमल दिख रहा है। तो जनरली पहला जो एनिमल इन्होंने डोमेस्टिकेट किया था या पालना शुरू किया था वो डॉग था। अब एनिमल कीपिंग और एनिमल डोमेस्टिकेशन में अंतर होता है। एनिमल की कीपिंग का मतलब होता है कि इंसान अपने फ़ायदे को किसी, किसी एनिमल को रख रहा है, उससे उसने फ़ायदा लिया, एनिमल का ध्यान नहीं रखा। जैसे मैंने कोई गाय को रख लिया है, गाय जब तक दूध दे रही है वेल एंड गुड है, उसके बाद मैंने गाय को छोड़ दिया है, मैंने गाय की सुख सुविधाओं का ध्यान नहीं रखा, ना ही उसको ब्रीडिंग कराई, ना ही उसको प्रॉपर खाना दिया, ये एनिमल कीपिंग कहलाती है। एनिमल डोमेस्टिकेशन का मतलब होता है आप किसी जानवर को रख रहे हो, अपने फ़ायदे के लिए रख रहे हो ऑब्वियसली, लेकिन आप उसका ध्यान रख रहे हैं, आप उसको प्रॉपर डाइट दे रहे हो, आप उसको ब्रीडिंग करा रहे हो, तो फिर उसको डोमेस्टिकेशन कहते हैं। तो एनिमल का डोमेस्टिकेशन जो है वो मेसोलिथिक एज में देखने को मिलता है और पहला एनिमल जो इन्होंने पाला था वो डॉग था। यहाँ पर स्टोन टूल जो है वो बहुत छोटे साइज में हो गए थे, आप देख सकते हैं बहुत ही छोटे साइज में टूल्स अवेलेबल हैं और बहुत ही शार्प टूल होते हैं, इसलिए इसको हम माइक्रोलिथिक एज के नाम से भी जानते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि आइस एज जो है वो अपर पैलेोलिथिक एज आते आते ख़त्म हो गई थी। आइस एज ख़त्म होने के कारण क्लाइमेट जो है वो ह्यूमिड होने लगा था, क्लाइमेट जो है वो वार्म होने लगा था और वार्म क्लाइमेट, ह्यूमिड का क्लाइमेट अच्छा होता है फार्मिंग के लिए। अब इसने क्या किया, किसी प्लांट से कुछ तोड़ा, खाया और फेंक दिया। उसने देखा उससे छोटे-छोटे पौधे निकलना शुरू हो रहे हैं, मतलब उसने फसलें उगती हुई देखी लेकिन अभी उनको उगाना नहीं सीखा है। अभी इसने फार्मिंग नहीं सीखी है लेकिन फसलों को, पेड़ पौधों को निकलते हुए इसने सीख लिया है। और बोला जाता है कि पहली फसल जो इन्होंने उगाई वो जौ या फिर बार्ले था। तो पहली फसल क्या उगाई, जौ, बार्ले, फिर बीट, राइस, ऐसा करता था। तो ये अच्छा पशुपालक था। फिर ये क्या करता था, शहद को जमा कर लेता था, है ना, हनी होता है, मछली पकड़ना शुरू किया, शिकार तो कर ही रहा था, लेकिन व्हील्स का डेवलपमेंट अभी इन्होंने नहीं किया है। व्हील्स का डेवलपमेंट अभी इन्होंने नहीं किया है। लेकिन अब खाना, खाना स्टोर करने के लिए छोटे-छोटे से यूटेंसिल्स बनाना शुरू कर दिए, जिसको मृत भांड भी कहा जाता है। तो, अ, जो हमको बहुत सारे अवशेष जो हैं वो मृत भांड के देखने को भी मिलते हैं मेसोलिथिक एज में। मेसोलिथिक एज की अगर हम साइट की बात करें तो मेहरगढ़ भी एक साइट मिलती है, अ, ठीक है ना। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं आदमगढ़ साइट, वहाँ पे भी हमें साक्ष्य मिल जाएंगे। अगर हम वेलन बेली की बात करते हैं तो वेलन बेलिन में भी हमको साक्ष्य मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमें कुछ साक्ष्य मिल जाते हैं। दमदमा, दमदमा एक रीजन है, अ, वहाँ पे भी हमें साक्ष्य मिल जाएंगे मेसोलिथिक एज के। यहाँ पे देखते हैं आदमगढ़, आदमगढ़ जो कि मध्य प्रदेश में है और बागौर जो कि राजस्थान में है। बागौर से हमें पहले साक्ष्य मिलते हैं कि डोमेस्टिकेशन शुरू किया था एनिमल का। तो आदमगढ़ यहाँ पे मध्य प्रदेश में और यहाँ पे राजस्थान में आपको बागौर साइट देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा कुछ और साइट्स है, जैसे कि अगर आप देखें मैसूर कर्नाटका में भी आपको कुछ केव्स और साइट्स मिलती हैं मेसोलिथिक एज की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लघरंच गुजरात का, बागौर राजस्थान का, चपोनी, सराय नहार राय, महादहा, दमदमा उत्तर प्रदेश इंपॉर्टेंट साइट है। ये कुछ साइट है जो मेसोलिथिक एज से रिलेट करती हैं, ठीक है। अच्छा, दमदमा एक ऐसी साइट है जहाँ पे तीन नर कंकाल भी मिले हैं, मतलब तीन जो है मेल के स्केलेटन भी जो है हमको वो दमदमा से हमको मिलते हैं, ठीक है। मतलब इसका यही मतलब होता है कि इन्हें दफनाना शुरू कर दिया था। कैसे दफनाते थे? नॉर्थ से साउथ के बीच में दफनाया करते थे, ठीक है ना। अब यहाँ पर आगे बात कर लेते हैं कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि रिलेट किससे करती हैं, आपके मेसोलिथिक एज से है। तो यहाँ पे स्मॉल टूल इन्होंने यूज़ करना शुरू कर दिया था मेसोलिथिक एज में।
हंटिंग इनका पर्पस था, साथ ही साथ यहाँ पे डॉग को इन्होंने पालना शुरू कर दिया था और फूड कलेक्ट करना शुरू कर दिया था, लेकिन अभी ये फूड प्रोड्यूसर नहीं था। कोई पौधा है तो उससे फूड कलेक्ट कर लो, मृत भांड बना लो, यूटेंसिल्स बना लो, उसमें रख दो, लेकिन अभी ये फूड प्रोड्यूसर नहीं है। फूड कब प्रोड्यूस करना शुरू किया इसने? न्यूलिथिक एज में, जिसको न्यू stone age कहते हैं। इसमें इसने एग्रीकल्चर शुरू कर दिया था, ठीक है ना। एग्रीकल्चर के साथ साथ एग्रीकल्चर के साथ साथ डोमेस्टिकेशन तो चल रहा था एनिमल का। घर अभी तक केव्स में रहता था। अगर हम मेसोलिथिक एज की बात करें तो भी इंसान जो है वो केव्स में रहता था। भीमबेटका में इसके एविडेंस मिलते हैं। न्यूलिथिक एज में अब इंसान जो है वो घर बनाने लगा था। मड से, काउडक से जो है वो इसने घर बनाना शुरू किया था, हाउसिंग करना शुरू कर दिया था। और जब हाउसिंग करना शुरू करेगा तो कबीले में रहना शुरू करेगा, साथ में ग्रुप में रहना शुरू करेगा, और कोई मर जाएगा तो फिर उसके लिए क्या करेगा, इसका दफनाने का काम भी शुरू किया जाएगा। तो बेसिकली जो मेसोलिथिक एज और न्यूलिथिक एज है वो कहीं कहीं पे पैरेलल भी देखने को मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं मध्य पाषाण काल के बाद नव पाषाण काल आता है और काफ़ी ड्रास्टिक चेंज होते हैं। अब भा-, जो भा-, ये लोग हैं, इंसान हैं, होमोसेपियंस हैं, ये बहुत अच्छे प्रोड्यूसर बन गए हैं, ये एग्रीकल्चर करने लगे हैं, फार्मिंग करने लगे हैं। अब खेती आप करोगे तो आपको एक लंबे समय तक किसी एरिया में रहना पड़ेगा उस जगह की देखभाल करने के लिए, इसलिए उन्होंने छोटे-छोटे घर बना के अपने खेतों में रहना शुरू कर दिया और एग्रीकल्चर या फार्मिंग करना शुरू कर दी है, ठीक है। और मनुष्य का जो ब्रेन है वो धीरे-धीरे अब डेवलप होने लगा है, वो खेती करने लगा है। ये सारी चीज़ें हमको कहाँ से मिलती हैं? तो ये सारे एविडेंस पहले जो हमको खेती के साक्ष्य मिलते हैं, एविडेंस मिलते हैं, वो मेहरगढ़ से मिलते हैं। मेहरगढ़ आपको पता है आज पाकिस्तान में चला गया है, तो मेहरगढ़ से हमको पहले साक्ष्य मिलते हैं कि इंसान ने खेती करना शुरू कर दिया है। अब ये इनकी जो बस्तियां हैं वो नदियों के किनारे हैं, क्योंकि एग्रीकल्चर के लिए आपको इरिगेशन भी करना पड़ेगा, सिंचाई भी करना पड़ेगी। तो इनके जो नदियों के पास डेल्टा रीजन में गंगा, सोन, गंडक, घग्गर नदियों के आसपास इनके लोग देखने को मिलते हैं। बेसिकली ये कुछ साइट है जो कि नव पाषाण काल से मेहरगढ़, जो कि आपको मैंने बताया पहली एग्रीकल्चर साइट यहाँ पे मिलती है, जो कि आपको पाकिस्तान में मिलेगा। पय्यमबली तमिलनाडु में मिल जाएगा। दाऊजली हेडिंग जो कि आपके असम में मिल जाएगा, चिरांद, कोल-, कोल्डी हवा, इसके अलावा प्रतापगढ़, दैमाबाद, दमदमा, जोरबे महाराष्ट्र में मिल जाएगा। बुर्जहोम, बुर्जहोम जो है वो कश्मीर में मिल जाएगा। अब बुर्जहोम साइट क्यों इंपॉर्टेंट और यहाँ से क्वेश्चन क्यों बनते हैं? क्योंकि ये ठंडी जगह है, ठंडी जगह है तो यहाँ पे ये पिट बनाते थे, गड्ढे बनाते थे और गड्ढों के नीचे रहा करते थे। तो कुछ हमें गड्ढे मिले हैं न्यूलिथिक एज के, जहाँ पर बोला जाता है कि होमोसेपियंस रहा करते थे। साथ ही साथ जैसे कि डॉग से मैं बहुत प्रेम करती हूँ और मैं मर गई तो मेरे, मैं बोलूँगी कि मेरे साथ मेरे डॉग को भी वहाँ पे दफना देना, ठीक है ना। तो बुर्जहोम में हमको, अ, साक्ष्य मिलते हैं कि एक व्यक्ति है, उसका स्केलेटन और उसके बाजू में एक डॉग का स्केलेटन है, तो एक कुत्ते को और एक व्यक्ति को साथ में दफनाया गया है। ये सारी चीज़ें भी हमें बुर्जहोम से देखने को मिलती है। तो ये कुछ साइट है जो कि न्यूलिथिक एज से हमको देखने को मिल रही हैं। क्लियर हो गया? चलो अगली बात कर लेते हैं।
अगली बात हम कर लेते हैं और साइड मेहरगढ़ पाकिस्तान में, गुफकराल और बुर्जहोम कश्मीर में है, कोल्डीहवा महागड़ा प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में, चिरांद जो है बिहार में है, पय्यमपल्ली जो है आंध्र प्रदेश में है, कुछ हिस्सा तमिलनाडु में है, है ना। तो वहाँ से हमें गेहूँ, चावल, ज्वार, इन सब फसलों के एविडेंस मिलते हैं कि इंसान जो है अब खेती करना शुरू कर दिया था। वो झोपड़ियों में रहता था और मड से और काउडंग से वो अपने घरों को बनाता था, है ना। बुर्जहोम में गड्ढे का घर मिलता है जमीन के अंदर रहने के लिए, ठीक है। मेहरगढ़ में कुछ घर मिलते हैं जो कि चौकोर या आयताकार है, गोल घर भी मिलते हैं, रेक्टेंगल घर भी मिलते हैं, छोटी-छोटी बस्तियां मिलती हैं जहां पर ये लोग रहा करते थे। बस्ती में कबीलेज भी मिलते हैं, ठीक है। इसने बीज बोना सीख लिया था, सिंचाई करना सीख लिया था, फलों को पकाकर खाना सीख लिया था, भंडारण करना, स्टोरेज करना सीख लिया था, मतलब ब्रेन पूरी तरीके से डेवलप हो चुका था। तो न्यूलिथिक एज वो एज है जब वो एग्रीकल्चर भी करता था और एनिमल का डोमेस्टिकेशन करना भी शुरू कर दिया था। ये कुछ औजार आपको मिलते हैं, कुछ टूल्स मिलते हैं जो न्यूलिथिक एज के हैं। आप यहाँ पे इन बर्तनों को देखिए जिसमें वो स्टोर करने के लिए, स्टोरेज के लिए यूज़ किया करता होगा। यहाँ पे देखिए ये कुछ औजार मिलते हैं, मतलब फार्मिंग करी तो कटाई करता होगा, है ना। तो इस तरीके से कुछ हमको औजार यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अब ये ग्रुप में रहेंगे, हमको कुछ साक्ष्य ऐसे भी मिलते हैं, कुछ ऐसे हमें पेंटिंग्स मिलती है जहाँ पे दिखता है कि वॉर की पेंटिंग्स भी मिलती है कि ये लोग आपस में लड़ाई भी करते थे, वॉर भी होती थी। तो कबीला जब बन चुका है, 25-50 लोग साथ में रह रहे हैं, तो जो सबसे पावरफुल होगा उसको उस कबीले का क्या बना देंगे, हेड बना देंगे, उसकी एज, उसकी पावर, उसकी फिजिकल स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग। तो ये भी हमें देखने को मिलता है और वॉर के, युद्ध के एविडेंस भी हमको देखने को मिलते हैं न्यूलिथिक एज में। अब जैसे जब इंसान साथ में रहने लगते हैं तो भगवान की बारिश हो जाएगी तो खेती अच्छी होगी, है ना, भगवान ने ऐसा कर दिया तो हमको ऐसा नहीं हुआ, तो मतलब इंसान जो है वो भगवान के प्रति आस्था दिखाने लगता है, वो अपनी गॉड बना लेता है, पूजा करने लगता है। तो यहाँ पे लोग जल, सूर्य, आकाश, पृथ्वी, गाय, इन सब लोगों की जो है वो वर्शिप किया करते थे, पूजा करते थे। इंटरटेनमेंट के लिए म्यूजिक गाया करते थे और पेंटिंग्स किया करते थे। तो केव पेंटिंग्स हमको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। और अब बर्तन जो है, बर्तनों को भी इन्होंने पेंट करना शुरू कर दिया है, ठीक है ना। तो ये भी हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हो जाएंगे न्यूलिथिक एज की, तो domestication of animal, agriculture, modification of stone tool और पोट्री मेकिंग इन्होंने शुरू कर दी थी। तो ये कुछ बातें थी। तो जो भी मैंने बातें आपको करी उन्हीं से रिलेटेड यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, वो देख लेते हैं। मानव द्वारा सबसे प्रथम उपयुक्त अनाज कौन था, मतलब कौन सा ग्रेन था जो सबसे पहले यूज किया था, तो जो था barley. The oldest evidence of agriculture has been found in the Indian subcontinent. Indian subcontinent में सबसे पहले हमें कौन सा एग्रीकल्चर एविडेंस साइट मिलती है? तो मेहरगढ़ में मिलती है। तो अब मेहरगढ़ पाकिस्तान में है। अगर हम भारत में बात करें, अभी इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात हो रही, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में श्रीलंका, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, भारत सभी कुछ इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आता है। अगर केवल इंडिया की बात होगी तो लोहारदेव में मिलेगा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं where is the first evidence of human being found in the India, तो हथनौरा नर्मदा वैली में मिलता है। अनाज की कृषि सर्वप्रथम कब प्रारंभ हुई थी? तो न्यूलिथिक एज में, नवपाषाण काल में फार्मिंग करना, कल्टीवेशन करना शुरू किया गया था। Where is the national human museum located? तो ये भोपाल में है, इसका नाम इंदिरा गांधी म्यूजियम कर दिया गया है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय इसका नाम कर दिया गया है। Three human skeleton come out of the grave from one, कहाँ से तीन मानव कंकाल मिलते हैं? तो दमदमा से मिलते हैं, जैसा कि मैंने डिस्कस किया था आप लोगों के साथ, प्रतापगढ़ में दमदमा, और ये कहाँ है? सब उत्तर प्रदेश में आपको देखने को मिलेंगे। सराय नहार राय, ये भी कहाँ पर मिलेगा? उत्तर प्रदेश में मिलेगा। Where is the Gufkral Neolithic sites? तो ये कश्मीर में है, ठीक है। ये कहाँ पर है? गुफ्तकराल न्यूलिथिक साइट, तो ये कश्मीर में स्थित होती है। जोरबे नेफसा दैमाबाद कहाँ पर है? तो जोरबे नेफसा आपको कहाँ मिलेगा? ये जो रीजन है, हाँ, ये नेवसा, दे, दैमाबाद, जोरबे, चंदोली, ये सभी कहाँ पर मिलेंगे आपको? महाराष्ट्र में साइट्स देखने को मिलेंगी। और साइट्स देखनी है तो गुफ्तकराल आपको यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर में मिल जाएगा, ठीक है ना। इसके अलावा ब्रह्मगिरी ऑब्वियसली कर्नाटका में होगा, ठीक है। तो ये कुछ और साइट्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। अच्छा, what is the period which no written evidence is found, जिसका कोई रिटन एविडेंस नहीं है उसको प्री हिस्टोरिक टाइम के नाम से जाना जाता है। Which metal was first use, तो कॉपर का यूज सबसे पहले किया गया था जैसा कि हमें पता है, उसके बाद ब्रोंज बनाया, उसके बाद आयरन आया, ठीक है। अगली बात है where was the Bhimbetka cave located, तो भीमबेटका केव कहाँ पर है? तो रायसेन मध्य प्रदेश में है, जहाँ पे आपको केव पेंटिंग्स मिलेंगी। From which place has the skeleton of the dog been found along with human body, तो ह्यूमन बॉडी के साथ डॉग का स्केलेटन कहाँ मिलता है? तो बुर्जहोम में मिलता है, और ये भी आपको कश्मीर की एक न्यूलिथिक साइट्स देखने को मिलेगी। So question of the day आपके लिए रहेगा, what is the call the period of history whose written evidence has been found but it has not been read. Written evidence मिले हैं लेकिन उनको रीड नहीं किया गया है, उस एज को हम क्या कहते हैं या उस एरा को क्या कहते हैं, ये आंसर आप हमको बता देना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। So thank you so much. हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में और हम बात करेंगे सोर्सेज के बारे में कि अगर हमें Ancient History को पढ़ना है तो कौन-कौन से सोर्सेज होंगे, बुक्स के बारे में, वेदास के बारे में हम बातें करेंगे नेक्स्ट सेशन में। तो take care and bye bye.